हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel crazy fantasy guruji में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टीएनपीएल के नौवें मुकाबले के बारे में। तो मुकाबला खेला जाएगा LKK vs CSG के बीच। तो दोस्तों, यह मुकाबला कहाँ खेला जाएगा ये आपको बता देते हैं। वेन्यू रहेगा एनपीआर कॉलेज ग्राउंड इंडीगुल में खेला जाएगा। मुकाबला शाम को सात बजे खेला जाएगा। इस मैच की अगर पिच की बात करें तो दोस्तों, पिच बैटिंग फ्रेंडली पिच होने वाली है। इस पिच का एवरेज स्कोर 160 रनों का रहने वाला है और हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो 210 रन के आसपास लगभग रहने वाला है। और इन दोनों टीमों के बीच अब तक हेड टू हेड आठ मुकाबले खेले गए हैं, जिनमें से सीएसजी की टीम ने छः मुकाबले जीते हैं और LKK की टीम ने दो मुकाबले विन किए हैं। तो दोस्तों, अब बात करते हैं सीधा सीधा LKK की टीम की प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो आइए चलते हैं प्लेइंग इलेवन देखते हैं LKK की टीम का। तो सबसे पहले विकेट कीपर में सुरेश कुमार। रिसेंट मैचों की बात करें तो तैंतीस रन, दो रन, इक्कीस रन, बीस रन। और हेड टू हेड मुकाबले की बात करें तो दो मैच में सैंतीस रन, अठारह का एवरेज स्कोर रहा है। आपको ये इस वाले मैच में बहुत अच्छे पॉइंट देने वाले हैं। चालीस का एवरेज स्कोर ये आपको इस वाले मैच में देने वाले हैं। तो आप इन्हें दोनों इनिंग में ट्राई कर सकते हो, फर्स्ट इनिंग में और सेकंड इनिंग में भी। इसके बाद नंबर दो पर बात करते हैं सचिन की। तो सचिन के रिसेंट मैचों का स्कोर देखें तो जीरो रन, दो रन, छियानवे रन, तिरालीस रन, सैंतालीस रन। हेड टू हेड मैचों की बात करें तो इन्होंने कोई भी मैच यहाँ पर नहीं खेला है। अगर इनके आप शुरू के मैच देखें तो कुछ भी परफॉर्म नहीं किया है, लेकिन इन्होंने लास्ट के मैच में देखे तो बहुत अच्छी परफॉर्मेंस की है। तो आपके लिए ये भी अच्छा ट्रम्प प्लेयर होने वाला है, तो आप इन्हें भी अपनी जीएल टीम में लेकर चल सकते हो। इसके बाद बात करें साई सुदर्शन की, तो देखिए इनका रिसेंट स्कोर नब्बे, छियासी, छियानवे, तिरालीस, सैंतालीस। तो इनका भी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है, इनके बारे में तो आप जानते ही होंगे। तो इनको आप सीबीसी में भी ट्राई कर सकते हो। तो कैप्टन तो यहाँ पर ये बनने ही बनने वाला है। तो इसके बाद बात करते हैं राम अरविंद की। रिसेंट के मैच देखें तो अठारह run, zero run, head to head इन्होंने कोई मुकाबला खेला नहीं है। आपको थोड़ा सा फिनिशिंग टच दे सकते हैं इस वाले मैच के अंदर। इसके बाद यू मुकलेश बात करें अठारह run, zero run, head to head पर कोई मुकाबला नहीं खेला गया है। और साथ ही साथ बैटिंग और बॉलिंग दोनों करते हैं, भले ही इनको विकेट नहीं मिला हो। तैंतीस रन, एक विकेट, सात रन, छः रन, चार रन, लेकिन इनकी बैटिंग लास्ट में आती है और ये अच्छा फिनिशिंग टच दे सकते हैं इस वाले मैच के अंदर। तो इसके बाद शाहरुख खान की बात करें तो सत्रह रन प्लस एक विकेट, पच्चीस रन प्लस तीन विकेट, इकतालीस इकतालीस रन, छः रन। इनके हेड टू हेड मुकाबलों की बात करें तो छः मैचों में दो सौ सात रन, चौदह का एवरेज स्कोर है।
तीन इनिंग में एक विकेट। प्लस इस वाले मैच में भी 20 से 25 रन और एक से दो विकेट शाहरुख खान आपको इस मैच के अंदर भी देखे जाने वाले हैं। इसके बाद पी विद्युत एक ही मैच खेला है, बैटिंग ही नहीं आई। इसके बाद एम मोहम्मद एक wicket, दो विकेट, दो विकेट, दो विकेट, दो विकेट। हेड टू हेड की बात करें तो नौ मैच खेले हैं जिनमें पाँच विकेट। वेन्यू पर ग्यारह मैच खेले हैं, ग्यारह विकेट। बंदे का फॉर्म बहुत अच्छा है, टीम में लेकर चलना। इसके बाद बात करते हैं Gautam Khanna, एक विकेट, एक wicket, zero wicket, zero wicket, zero wicket. Head to head मुकाबलों की बात करें तो दो मैच में दो विकेट। वेन्यू की बात करें तो पांच मुकाबलों में छः विकेट। इसके बाद बात करते हैं किरण आकाश की। भाई साहब बहुत बढ़िया बॉलर है। तो इसके रिसेंट के मैचों के बारे में बात करें तो एक विकेट, एक wicket, zero wicket, दो विकेट, तीन विकेट। हेड टू हेड मुकाबलों में दो मैच में दो विकेट। बहुत ही अच्छे बॉलर हैं, इनको आप अपनी टीम में ज़रूर से लेकर चलना। इसके बाद बात करें एम सिद्धार्थ की। रिसेंट के मैचों में zero wicket, zero wicket, एक विकेट, एक विकेट, पाँच विकेट। हेड टू हेड में बात करें तो इन्होंने कोई मैच नहीं खेला। वेन्यू पर चार मुकाबले दो विकेट। बंदे के पास इतना वेरीफाइस नहीं है तो इन्हें आप जीएल में ट्राई कर सकते हो, बाकी स्मॉल लीग में इसे आप ड्रॉप आउट करके चल सकते हो। इसके बाद बात करें सीएसजी के टीम की प्लेइंग इलेवन के बारे में, तो आइए जानते हैं टीम की प्लेइंग इलेवन कैसी रहने वाली है। प्रसाद सांग पोल पच्चीस रन, अट्ठासी रन। हेड टू हेड मुकाबलों के बारे में बात करें तो एक मैच में जीरो रन, वेन्यू पर तीन मैच चौदह रन, तीन का एवरेज स्कोर रहा है। केके की तरफ से आप सुरेश कुमार को कैप्टन कर सकते हो और इसे आप यहाँ पर वॉइस कैप्टन कर सकते हो सीएसजी की टीम की तरफ से। तो इसके बाद बात करते हैं एन जगदीशन की। रिसेंट के मुकाबलों के बारे में बात करें तो तेरह, पैंतीस, उन्नीस, एक, सताईस। हेड टू हेड मुकाबलों की बात करें तो छः मैच खेले हैं, दो सौ दस का दो सौ दस रन बनाए हैं, जिनमें से बयालीस का एवरेज स्कोर रहा है। वेन्यू पर चौदह मैच खेले हैं, छः सौ चालीस रन, उनसठ का एवरेज स्कोर रहा है। बंदा ये भी बहुत अच्छा परफॉर्म करने वाला है और इनका परफॉर्मेंस आप देख भी सकते हो, बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस करके जाने वाला है इस टीम के अंदर। तो इनको आप अपनी टीम में ज़रूर से लेकर चलना।
तो इसके बाद हम बात करते हैं बाबा अपराजित की। तो रिसेंट के मैचों में इनका स्कोर देखें तो छियालीस का प्लस एक विकेट, उनतीस रन प्लस दो विकेट, चार रन प्लस एक विकेट, साथ के साथ विकेट भी ले रहे हैं और साथ के साथ बैटिंग भी कर रहे हैं। और इनका हेड टू हेड रिकॉर्ड देखें तो सात मैच तीन सौ तेरह रन, बासठ का एवरेज स्कोर, चार इनिंग पाँच विकेट। बहुत ही अच्छा ज़बरदस्त परफॉर्मेंस है इनका भी अभिजीत बाबा। इसके बाद बात करते हैं संजय यादव की। इनके रिसेंट मैचों की बात करें तो बाईस प्लस जीरो विकेट, इकतीस रन, इक्कीस रन, जीरो विकेट। वेन्यू पर तेरह मैच खेले हैं, तीन सौ छियासठ रन है, तेरह का एवरेज स्कोर है, पाँच इनिंग में दो विकेट। भाई इनको भी आप रिस्की तौर पर कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। बंदे का परफॉर्मेंस कुछ इतना ठीक तो नहीं है, लेकिन पिछले मैचों के मुकाबले देखा जाए तो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है इनका इस वाले मुकाबले के अंदर देखने को मिले मिलने वाला है। इसके बाद राजपाल सतीश रिसेंट के मैच में जीरो रन, इकतीस रन, पाँच रन, एक रन, आठ रन। हेड टू हेड की बात करें तो सात मैच में एक सौ पच्चीस रन, पच्चीस का एवरेज स्कोर रहा है। वेन्यू पर तेरह मैच तीन सौ इकतालीस रन, उनचास का एवरेज स्कोर रहा है। इनकी थोड़ा नीचे बैटिंग रहती है तो आप इन्हें अपनी टीम हिसाब से देख लेना अपनी टीम में। तो इसके बाद बात करते हैं हरीश कुमार की। बात करें रिसेंट के मैचों की, बारह रन, दो विकेट, आठ रन, एक wicket, zero wicket, तेरह wicket, zero wicket, तेरह run plus zero wicket. Head to head की बात करें तो चार मैचों में तेईस रन, तेईस का एवरेज स्कोर, पाँच इनिंग में एक विकेट। वेन्यू पर अगर बात करें तो सात मैचों में एक सौ अठारह रन, बीस का एवरेज स्कोर रहा है, सात इनिंग में दस विकेट लिए हैं। बहुत अच्छा प्लेयर है, गेंदबाजी में धार है और इन्हें आप रख लेना भाई। इसके बाद बात करते हैं सात नंबर पर शशिदेव। रिसेंट के मैचों की बात करें तो चार रन, चार रन, फिर पैंतालीस रन, फिर एक रन, फिर पंद्रह रन। हेड टू हेड मैचों की बात करें तो छः मुकाबले खेले हैं इन्होंने और नवासी रन बनाए हैं, पंद्रह का एवरेज स्कोर है। वेन्यू पर बात करें दस मुकाबले खेले हैं, दस मुकाबलों में दो सौ पचहत्तर रन बनाए हैं, सत्ताईस का एवरेज स्कोर है इस वाले वेन्यू पर। शशिदेव को आप ग्रैंड लीग टीम में ज़रूर से ट्राई कर सकते हो, लेकिन स्मॉल लीग टीम में आप इन्हें बिल्कुल भी ट्राई ना करना। तो मैं यहाँ पर इन्हें स्मॉल लीग टीम में ड्रॉप आउट करके जाने वाला हूँ। इसके बाद बात करते हैं रामा टाइंगन रोहित की। रिसेंट के match zero wicket, zero wicket, zero wicket, एक विकेट, दो विकेट। हेड टू हेड में चार मैचों में पाँच विकेट। वेन्यू पर दस मुकाबले खेले हैं जिन्होंने छः विकेट लिए, कोई अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है इनका, तो आप इन्हें ड्रॉप आउट करके चल सकते हो। इसके बाद बात करते हैं राहिल शाह की, दो wicket, एक विकेट, एक विकेट, तीन wicket, एक wicket. Head to head में छः मैच खेले हैं जिनमें तीन विकेट लिए हैं। वेन्यू पर इन्होंने चौदह मैच खेले हैं जिन्होंने ग्यारह जिनमें से ग्यारह विकेट लिए हैं। शशि आपको एक विकेट तो निकाल के देने ही देने वाला है। इन्होंने हर मुका हर मैच में एक एक दो दो विकेट लिए हैं, तो इस वाले मैच के अंदर भी ये आपको एक दो विकेट निकाल कर देने वाला है, तो आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। इसके बाद बात करें सिलाम्बा बारसम, तो इनको इस वाले मैच के अंदर खेलते नहीं नज़र आने वाले हैं, तो शायद आपको ये खेलते नज़र ना आए, तो इनको हम यहाँ पर ड्रॉप आउट करके चलने वाले हैं। इसके बाद रॉकी जीरो विकेट, दो विकेट, दो विकेट। रिसेंट के मैचों में इनकी zero wicket, एक विकेट। हेड टू हेड में इन्होंने कोई मैच नहीं खेला। वेन्यू पर एक मुकाबला, जीरो विकेट। इनका भी कोई खास परफॉर्मेंस नहीं रहने वाला, तो आप इन्हें अपने हिसाब से किताब से देख सकते हो, ड्रॉप आउट करके भी चल सकते हो। मैं तो यहाँ पर इनको ड्रॉप आउट करके चलने वाला हूँ। तो दोस्तों ये थी दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन। तो आप फाइनल टीम जो मिलने वाली है आपको टेलीग्राम पर मिलने वाली है। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहाँ से जाकर आप टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो। दोस्तों जाइए जल्दी से टेलीग्राम ज्वाइन करिए, और हम फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर ही प्रोवाइड करते हैं, तो टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो जाकर वहाँ से आप टेलीग्राम जरूर से ज्वाइन करना। जय हिंद दोस्तों, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।